Hello everyone, welcome back. तो इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे PLC addressing के बारे में और जानेंगे कि PLC addressing क्या होती है और कितने टाइप्स की होती है।
तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो मैं आपको बता दूं, अगर आप इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन फील्ड से हैं या फिर इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन सीखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल plctechworld को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन के टॉपिक्स होते हैं हम उन पर वीडियो बनाते हैं और पोस्ट करते हैं। हम कोशिश करते हैं कि इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन के जो भी टॉपिक्स हैं उनको आपको इजीली समझा सकें। तो आप हमारे वीडियोज़ को देख सकते हैं और अपनी नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं।
तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि PLC addressing क्या होती है।
तो जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि जब भी हम किसी PLC के लिए PLC program लिखते हैं तो उस PLC program के अंदर बहुत सारे इनपुट्स हो सकते हैं और बहुत सारे आउटपुट्स हो सकते हैं। तो addressing की हेल्प से हम डिफाइन करते हैं कि PLC program के अंदर जो इनपुट लिया गया है वो PLC के कौन से नंबर का इनपुट है और PLC program के अंदर जो आउटपुट लिया गया है वो PLC के कौन से नंबर का आउटपुट है। तो इस तरह से हम PLC की जो आईओ addressing होती है उसको समझ सकते हैं। तो आइए इसके बाद समझते हैं कि जो addressing होती है वो कितने टाइप्स की होती है या फिर PLC program के अंदर जो एड्रेस यूज किए जाते हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं। तो PLC program के अंदर जो एड्रेस होते हैं वो दो टाइप्स के होते हैं। पहला टाइप होता है Physical address और दूसरा टाइप होता है memory address. तो आइए पहले समझते हैं कि Physical address क्या होते हैं, उसके बाद समझेंगे कि memory address क्या होते हैं। तो Physical address वो एड्रेस होते हैं जिनके आईओज PLC पर फिजिकली एग्जिस्ट करते हैं टर्मिनल्स के फॉर्म में। तो Physical address को हम इस PLC की हेल्प से समझेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एक सीमेंस की PLC है जिसकी सीरीज है S7-1200 और इस PLC का मॉडल है CPU बारह बारह C D C D C D C. तो इस PLC में आप देख सकते हैं जीरो से सेवन तक के जो टर्मिनल्स हैं ये हैं इसके डिजिटल इनपुट टर्मिनल्स और जीरो से फाइव तक के जो टर्मिनल्स हैं ये हैं इस PLC के डिजिटल आउटपुट टर्मिनल्स। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं ये जो इनपुट और आउटपुट हैं इस PLC पर फिजिकली एग्जिस्ट करते हैं। तो इन इनपुट और आउटपुट के जो एड्रेस होंगे उनको बोलते हैं Physical address. तो इस तरह से आप समझ गए होंगे कि PLC प्रोग्राम के अंदर जो Physical address यूज किए जाते हैं वो क्या होते हैं। तो आइए अब समझते हैं Memory address के बारे में। जो Memory address होते हैं वो किसी Memory के एड्रेस होते हैं, ये कहीं भी फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करते हैं। और जो Memory address होते हैं इनका यूज PLC programming में इंटरलॉकिंग में किया जाता है। और PLC के साथ कोई डिवाइस जैसे HMI या फिर स्काडा कनेक्ट रहते हैं तो उनके साथ जो डेटा एक्सचेंज किया जाता है वो भी Memory address की हेल्प से किया जाता है। तो अब तक आपने जाना कि addressing क्या होती है और कितने टाइप्स की होती है। तो आइए अब समझते हैं कि जो एड्रेस होता है उसके लिखने का तरीका क्या होता है, या फिर जब भी हम PLC programming करते हैं तो उसके अंदर जो addressing की जाती है वो किस तरह से की जाती है। तो इस तरह से आपने देखा जो Physical address होते हैं वो दो तरह के होते हैं, Physical इनपुट, Physical आउटपुट। तो अगर siemens PLC की बात करें तो इसमें जो Physical इनपुट होते हैं उसको आई से दिखाते हैं, Physical आउटपुट को क्यू से दिखाते हैं और जो Memory address होते हैं उनको एम से दिखाते हैं। तो ये जो आई, क्यू और एम होंगे इनको बोलते हैं आइडेंटिफायर्स। तो एड्रेस लिखने का जो तरीका होता है वो इस तरह से होता है। सबसे पहले हम लिखेंगे आइडेंटिफायर, उसके बाद बाइट नंबर, इसके बाद एक डॉट लगाएंगे और लिखेंगे बिट नंबर। तो जैसा कि हमें पता होना चाहिए जो वन बाइट होती है उसके अंदर होती हैं एट बिट्स।
तो मान लीजिए अगर हमें Physical इनपुट की addressing स्टार्ट करनी है या फिर लिखनी है, वो इस तरह से लिखेंगे आई ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो। तो यहाँ पर जो पहला ज़ीरो है ये वाला, ये है बाइट नंबर और ये है बिट नंबर। और इसमें जो आगे के एड्रेस होंगे वो इस तरह से होंगे, I zero point one, I zero point two, इस तरह से आई ज़ीरो पॉइंट सेवन तक जाएंगे। और अगर हमें आगे भी एड्रेस लिखने हैं तो आई वन पॉइंट ज़ीरो से स्टार्ट कर देंगे फिर से, क्योंकि जो बाइट है वो बदल जाएगी। एक बाइट में केवल एट बिट्स आ सकती हैं। तो इस तरह से ये वाली जो बाइट है ये भी आई वन पॉइंट सेवन तक जाएगी। इसी तरह से हम बाइट को चेंज करते रहेंगे जैसे ही आठ बिट पूरी हो जाएंगी किसी बाइट की। और इसी तरह से जो siemens PLC के Physical आउटपुट होते हैं उनको क्यू से दिखाते हैं। तो इसकी जो addressing है वो इस तरह से लिखेंगे, Q zero point zero, Q zero point one और क्यू ज़ीरो पॉइंट सेवन तक जाएंगे। इसके आगे भी अगर हमें एड्रेस लिखने हैं तो Q one point zero, Q one point one और क्यू वन पॉइंट सेवन तक जाएंगे। और सेम इसी तरह से memory एड्रेस को भी लिखते हैं, M zero point zero, M zero point one, M zero point seven, M one point zero, M one point seven. तो इस तरह से आपने देखा कि यहाँ पर जो बाइट होती है जैसे ही उसकी एट बिट्स पूरी होती हैं या आठ एड्रेस पूरे होते हैं एक बाइट के, हम अगली बाइट पर चले जाते हैं। तो इस तरह से आपने देखा जो siemens PLC होती है उसमें Physical इनपुट, Physical आउटपुट और जो memory एड्रेस होते हैं उनको हम लिख सकते हैं। तो इस तरह से जो सीमेंस की PLC होती है उसके जो Physical इनपुट आउटपुट होते हैं उनकी addressing को अगर हम समझें तो ये जो सीमेंस की PLC है इसमें ज़ीरो से लेके सेवन तक के जो टर्मिनल्स हैं ये हैं डिजिटल इनपुट टर्मिनल्स।
तो जीरो नंबर का जो टर्मिनल है इस पर जो भी इनपुट डिवाइस कनेक्ट की जाएगी उसका एड्रेस होगा आई ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो और वन नंबर का आई ज़ीरो पॉइंट वन। तो इसी तरह से जो सातवें नंबर का टर्मिनल है इसका एड्रेस होगा आई ज़ीरो पॉइंट सेवन। तो मान लीजिए अगर इस पीएलसी में आठ से ज़्यादा डिजिटल इनपुट होते तो उनकी addressing कैसे करते? तो हम अगली बाइट पर चले जाते इस तरह से आई वन पॉइंट ज़ीरो, ये नौवें नंबर का इनपुट हो गया। अगर इस पीएलसी में होता तो आई वन पॉइंट वन, इस तरह से ये वाली addressing आगे आई वन पॉइंट सेवन तक जाती। तो इस तरह से आप समझ गए होंगे कि पीएलसी के जो Physical इनपुट होते हैं उनकी addressing किस तरह से की जाती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इस पीएलसी के Physical आउटपुट हैं, जीरो से लेके फाइव तक, टोटल सिक्स। तो जीरो नंबर का जो आउटपुट है उसकी addressing होगी क्यू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो और जो वन नंबर का है क्यू ज़ीरो पॉइंट वन, और इसी तरह से जो पाँच नंबर का है उसकी होगी क्यू ज़ीरो पॉइंट फाइव। क्योंकि इसमें टोटल सिक्स आउटपुट हैं इसीलिए जो addressing है वो जीरो से लेके फाइव तक गई है। इसमें अगर और भी आउटपुट्स होते तो जिस तरह से हमने इनपुट की addressing की उसी तरह से बाइट चेंज करके आगे की addressing कर सकते थे। तो इस तरह से आप समझ गए होंगे कि जो siemens PLC होती है उसके जो एड्रेस होते हैं वो किस तरह से लिखे जाते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, क्योंकि ये वीडियो निश्चित ही आपकी नॉलेज को बढ़ाएगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए। इसके अलावा अगर इसी तरह की और भी वीडियोज़ अगर आप देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल plctechworld को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा ऐसे इंजीनियर्स जो PLC programming सीखना चाहते हैं, ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना चाहते हैं या फिर हमसे कोर्स को परचेज करना चाहते हैं तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.